Varansi Kolkata expressway. दोस्तों, बाय रोड कोलकाता से बनारस जाने में 14 घंटे का समय लगता था और इस समय को कम करने के लिए नाही के द्वारा एक एक्सप्रेसवे का प्रपोजल दिया गया, जिसका नाम है Varansi Kolkata Expressway. इस एक्सप्रेसवे के बनने से वाराणसी और कोलकाता के बीच का जो समय है वो 14 घंटे से घट करके सात घंटे हो जाएगा, यानी कि सीधा आधा समय लगेगा। अट्ठाईस हजार करोड़ रुपया की लागत से 610 किलोमीटर का यह हाईवे इन दोनों हिस्टोरिकल जगह के बीच की दूरी को कम कर देगा। Varansi Kolkata Expressway के बनने से चार स्टेट के लोगों को काफी ज्यादा फायदा होने वाला है, जिसमें उत्तर प्रदेश, बिहार, झारखंड और कोलकाता, ये चार स्टेट शामिल हैं। आपको पता होगा गाइस कि इसी रूट पर जीटीआई रोड है, जो कि कोलकाता से निकल करके उत्तर प्रदेश से होते हुए दिल्ली जाता है। Varansi Kolkata Expressway के बनने से जीटीआई रोड का भी भार कम हो जाएगा। तो चलिए जानते हैं कि Varansi Kolkata Expressway का नया अपडेट क्या है, इसका काम कहाँ तक पूरा हो गया, किन जगहों पर भूमि अधिग्रहण का काम कर लिया गया है, किन जगहों पर बाकी है, ये कोलकाता, झारखंड, बिहार और उत्तर प्रदेश के किन किन जिलों से होकर के गुजरेगा, किन जगहों पर भूमि अधिग्रहण का काम हो चुका है और किन जगहों पर बाकी है, चलिए जानते हैं। नमस्कार दोस्तों, मैं विकास और आप देख रहे हैं ऑल इंडिया अफेयर्स। दोस्तों, एनएचआई के द्वारा बनाया जा रहा Varansi Kolkata Expressway ये 610 किलोमीटर लंबा है। कहीं पर ये फोर लेन का होगा, कहीं पर ये सिक्स लेन का होगा। ये एक्सप्रेसवे मेन रूप से उत्तर प्रदेश के वाराणसी, झारखंड के रांची और वेस्ट बंगाल के कोलकाता सिटी को कनेक्ट करेगी। गाइस, आपको बता दें कि ये एक ग्रीनफील्ड एक्सप्रेसवे है जो कि नेशनल हाईवे 19 के पैरेलल चलेगा। अब तक कई जगहों पर लैंड एक्विजिशन का काम हो चुका है, कई जगहों पर अभी भी बाकी है और कई जगहों पर लगातार हो रहा है। इस एक्सप्रेसवे को बनाने के लिए टोटल 1340 हेक्टेयर की भूमि को खरीदा जाएगा और बताया जा रहा है कि 2027 तक ये बनकर भी तैयार हो जाएगा। अगर Varansi Kolkata Expressway के लेटेस्ट अपडेट की बात करें गाइस, Varansi Kolkata Expressway का 27 किलोमीटर का हिस्सा उत्तर प्रदेश से होकर के गुजरेगा। उत्तर प्रदेश के चंदौली जिले से निकल करके यह एक्सप्रेसवे बिहार के कैमूर डिस्ट्रिक्ट में एंटर करेगी, फिर कैमूर से रोहतास, औरंगाबाद, गया, इसके बाद झारखंड में प्रवेश कर जाएगी। झारखंड में यह एक्सप्रेसवे चतरा, हजारीबाग, रामगढ़ और पेतरबार होते हुए वेस्ट बंगाल में एंटर कर जाएगी। वेस्ट बंगाल के पुरुलिया, बंकुरा और अरमबाग जिले से होकर के गुजरेगी और जहाँ पर एन एच नाइनटीन खत्म होता है उलुबेरिया रीजन में, हावड़ा के बगल में, वहीं पर यह एक्सप्रेसवे खत्म होगी। Varansi Kolkata Expressway को पांच सेक्शन में बनाया जा रहा है। पहले सेक्शन में उत्तर प्रदेश के चंदौली जिले से बिहार के बक्सर जिले का सेक्शन है जो कि 74 किलोमीटर का है। दूसरे सेक्शन में 40 किलोमीटर का एरिया आता है जो कि रामपुर और तेतरहर विलेज के बीच का एरिया है। सेक्शन थ्री में 70 किलोमीटर का एरिया आता है जो कि तेतरहर विलेज से लेकर के बिहार के शाहपुर तक का एरिया है। इसके बाद आता है चौथा सेक्शन जो कि एक सौ इक्यानवे किलोमीटर लंबा है जो कि शाहपुर से कमालपुर के बीच का एरिया है। पांचवा सेक्शन स्टार्ट होता है कमालपुर से लेकर के उलुबेरिया तक जो कि दो सौ तिहत्तर किलोमीटर लंबा है। Varansi Kolkata Expressway का टोटल बजट पैंतीस हजार करोड़ रुपया बताया जा रहा है। एज पर करंट अपडेट पैंतीस हजार करोड़ में से पच्चीस करोड़ रुपया इसके कंस्ट्रक्शन में आएगा और दस हजार करोड़ रुपया का लैंड एक्वाइजेशन किया जाएगा। और ये जो दस हजार करोड़ रुपया है ये उन व्यक्ति को मिलेगा जिनके गांव घर Varansi Kolkata Expressway के रूट में आते हैं। सरकार ने अब तक तीन सौ अड़तीस करोड़ रुपए के लैंड एक्वाइजेशन को कंप्लीट कर लिया है, जिसमें कि 89 विलेज शामिल है। Varansi Kolkata Expressway जब बनकर के तैयार हो जाएगा तो इससे आसपास के लोगों को कई तरह के फायदे होंगे। सबसे पहले ट्रैफिक में कमी आएगी, यात्रा का जो समय है वो घट करके आधा हो जाएगा। माल ढुलाई हो या फिर बिजनेस गतिविधि हो, इन सब में मदद मिलेगी। पश्चिम बंगाल, यूपी, बिहार, झारखंड इस एक्सप्रेसवे के जरिए समुद्री व्यापार से जुड़ पाएंगे। रियल इस्टेट में भी फायदा होगा, आर्थिक विकास होगा, बेहतर कनेक्टिविटी मिलेगी, आसपास के लोगों को भी सफर करने में दिक्कत नहीं होगी। तो इसके कई फायदे हैं। अपने प्यारे भारत में काफी तेजी से एक्सप्रेसवे का निर्माण हो रहा है, लेकिन अभी भारत में और भी ज्यादा एक्सप्रेसवे बनाने की जरूरत है। तो गाइस, आप इस एक्सप्रेसवे के बारे में क्या कहना चाहेंगे और क्या ये एक्सप्रेसवे आपके जिले से भी होकर के गुजर रहा है, कमेंट करें। और ऐसे ही लेटेस्ट अपडेट के बारे में जानने के लिए हमारे चैनल से जरूर जुड़े। Now thank you for watching. मिलते हैं अगले वीडियो में एक नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।